नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Satish Sharma और कुछ ही दिन पहले हमने फिटर की एक क्लास ली थी आपके साथ ही यहीं पे। उससे संबंधित आज कुछ MCQs मैं लेकर के आया हूँ ये देखने के लिए कि कितनी तैयारी आपकी हो पाई है उनके रिगार्डिंग। हालांकि कोई ख़ास हार्ड टॉपिक थे नहीं, फिर भी अगर मैं लास्ट एग्ज़ाम की बात करूँ, जो लास्ट अनुदेशक भर्ती हुई थी, फिटर का जो पेपर आया था, सौ क्वेश्चन जिसमें टेक्निकल के आए थे, तो मैंने जितना आपको पढ़ाया है पहली क्लास में, सिर्फ उसी में से आपके 12 से 15 क्वेश्चन है। चाहे आप वो क्वेश्चन पेपर है वो उठा करके देख लेना, अगर आपको ना मिले तो मुझे बता देना, मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा वो क्वेश्चन पेपर। आप उसको उठा करके देखना कि जिस तरह जो वर्डिंग मैंने आपको बताई है, सेम वर्डिंग में लास्ट वाले पेपर में कम से कम 12 से 15 क्वेश्चन सिर्फ उस एक क्लास में से आए हुए हैं और उसी के रिगार्डिंग, उसी से संबंधित और बाकी क्वेश्चंस भी मैंने आपको करवाए हैं उसी क्लास में, जो कि पूछे जा सकते हैं, उनसे बाहर ज़्यादा कुछ भी जाने का है नहीं। दूसरी चीज़, हम जो भी चीज़ यहाँ पे पढ़ा रहे हैं वो जहाँ से आपका सिलेबस बनाया गया है, निमी की बुक की मैं बात करूँ तो सारा सब कुछ निमी की जो पीडीएफ है उसी से हम पढ़ा रहे हैं, उससे बाहर कहीं भी बात नहीं कर रहे हैं। कल को अगर ऑप्शन में कोई गलत भी आज छप जाता है और आप अगर उसके ऊपर ऑब्जेक्शन भी लगाते हैं तो हम जहाँ से पढ़ रहे हैं वो चीज़ ही यहाँ पे मान्य की जाएगी, भले ही इसमें कुछ थोड़ा बहुत गलत लिखा हो, लेकिन इसमें जो लिखा गया है, जो पीडीएफ से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इस पीडीएफ में जो लिखा गया है वही सत्य माना जाएगा। उसके रिगार्डिंग एक पॉइंट पिछली क्लास में भी आया था जिसके बारे में हमने बात करी थी, वो मैंने खुद ने निमी बुक में चेक कर लिया। निमी बुक जो लेटेस्ट छपी हुई है वो सेम यही पीडीएफ है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, भारत स्किल वाली। इसी पीडीएफ में से डिटो चीज़ें, कहाँ से क्या चीज़ें क्वेश्चन बन सकती हैं, कौन सी चीज़ उठा करके आपको दी जा सकती है या उससे बाहर क्या आ सकता है, वही बातें हम यहाँ पे करते हैं। तो जुड़े रहिए मेरे साथ। किसी भी साथी ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करके जाएं, क्लास अगर अच्छी नहीं लगती है तो डिसलाइक करके जाएं, लेकिन करके ज़रूर जाएं कुछ ना कुछ, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं, ये देखिए आपके सामने उसी से संबंधित क्वेश्चन नंबर एक आया है, पढ़िए क्या लिखा हुआ है। सूचना चिन्ह की पृष्ठभूमि कैसी होती है, यानी कि जो इंफॉर्मेशन साइन है, मैंने आपको चार प्रकार के साइन करवाए थे, प्रोहिबिशन साइन थे जिसमें वार्निंग साइन थे, जिसमें ये सूचना चिन्ह भी शामिल थे जिसके अंदर, तो ये सारे के सारे मैंने आपको साइन करवाए थे। उनमें कैसी उनकी पृष्ठभूमि होती है, किस कलर का उसका निशान होता है, वो सारे मैंने पिछली क्लास में बता रखे हैं, वो आप वहाँ से जा कर के पढ़ सकते हैं मेरे चैनल के ऊपर जा कर के, जिसमें मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है फिटर नाम से, उसमें आपको पहली क्लास मिल जाएगी, उसी से संबंधित ये क्वेश्चन है। तो बताइए कमेंट करके कि इसका क्या आंसर रहेगा। चार ऑप्शन आपके सामने है। सूचना चिन्ह की पृष्ठभूमि कैसी होती है, ऑप्शन ए है नीली, ऑप्शन बी है सफ़ेद, ऑप्शन सी है हरी और ऑप्शन डी है पीली।
कोई साथी पहले कमेंट करके बताएगा। तो आपको करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ कि जो सूचना चिन्ह है, उनकी जो पृष्ठभूमि होती है वो हरी होती है तो हमारा जो आंसर रहेगा वो सी ऑप्शन के साथ में यहाँ पे चला जाएगा। दोस्तों, आपको चारों प्रकार के जो सिंबल हैं, उनकी पृष्ठभूमि कैसी होती है, उनका खुद का जो अंदर डायग्राम बनता है वो किस कलर का बनता है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी। वहाँ से डेफिनेटली आपको एक दो क्वेश्चन देखने के लिए मिल सकते हैं। तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान में लेकर के चलें। अगला क्वेश्चन है हमारा, मेटेलिक आग कौन सी श्रेणी में आती है? यानी कि कौन सी क्लास में जो मेटल के ऊपर आग लगती है, वो कौन सी क्लास में शामिल उसको किया गया है? ये भी मैंने लास्ट क्लास में आपको सभी प्रत्येक चारों क्लास के बारे में बताया था एबीसीडी के बारे में। तो आप बताइए कि कौन सी क्लास में, क्लास ए में, क्लास बी में, क्लास सी में या क्लास डी में कौन सी क्लास में मेटल की आग आती है? कमेंट करके बताएँगे साथी। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन डी के साथ में चला जाएगा। क्लास डी के अंदर हमारी मेटल से संबंधित और इलेक्ट्रिकल से संबंधित जो आग है वो आती हैं। निमी की बुक उठा करके आप देख सकते हैं, किसी को अगर कोई भी डाउट हो वहाँ से आपका सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे। तो जो डी क्लास है उसी के अंदर मेटल में लगी हुई आग और इलेक्ट्रिकल जो आपकी आग है, फायर है, वो शामिल की गई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, वर्नियर हाइट गेज में कौन सा स्क्राइबर उपयोग किया जाता है? आपके सामने स्क्राइबर के तीन नाम दिए गए हैं, जिसमें बेंट स्क्राइबर है, सीधा स्क्राइबर है यानी कि स्ट्रेट स्क्राइबर जिसको कहते हैं, ऑफसेट स्क्राइबर है या ये सभी है। इन चारों में से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्क्राइबर है वो वर्नियर हाइट गेज में, जिसमें हम मार्किंग वगैरह करते हैं जॉब की, वहाँ पे वर्नियर हाइट गेज में कौन सा आपका <clears throat> जो स्क्राइबर है वो यूज में लिया जाता है। तो देखिए बेंट और सीधा है, बेंट है और सीधा है, ये हमारे हाथ से रेखाएँ खींचने के लिए काम में लेते हैं। जो ऑफसेट स्क्राइबर है वो हमारा वर्नियर हाइट गेज में लगा रहता है, जिसकी इस टाइप से कुछ जेड शेप में शेप बनी रहती है, आगे से नुकीला रहता है जहाँ से हम मार्किंग करते हैं। तो ऐसा सही आंसर है वो सी ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑफसेट स्क्राइबर हमारा सही करेक्ट आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, गोल छड़ का केंद्र ज्ञात करने के लिए कौन सा कैलिपर उपयोग किया जाता है? देखिए गोल छड़ एक राउंड छड़ है, रोड है, जिसका हमें सेंटर निकालना है। तो बताइए कि इनमें से कौन सा कैलिपर है जिसका हम उपयोग करेंगे। ऑप्शन ए है हमारा आउटसाइड कैलिपर, ऑप्शन बी है हमारा इनसाइड कैलिपर, ऑप्शन सी है जेनी कैलिपर और ऑप्शन डी है ए व बी दोनों। क्या ये दोनों यूज में लिए जाएँगे या इनमें से कोई एक यूज में या जेनी कैलिपर? मेरे ख्याल से सभी साथियों की तैयारी अच्छी है जो आराम से बता पाएँगे क्वेश्चन। तो हमारा आंसर है वो सी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। यहाँ पे जेनी कैलिपर के द्वारा, जिसकी एक जो पैर है वो नुकीला होता है और एक पैर है वो समांतर डेटम सतह के साथ में रख करके, और जो नुकीले वाला पैर है उससे हम चाप लगा करके यहाँ पे इस तरीके से इसका जो सेंटर है वो ज्ञात कर सकते हैं। चलते हैं अभी अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए क्या लिखा गया है।
हाँ ये ये सही सही रहेगा। ड्रिल द्वारा होल करने से पूर्व कौन से पंच द्वारा मार्किंग की जाती है? देखिए आपके सामने यहाँ पे चार पंच दिए गए हैं, dot punch, centre punch, prick punch और ड्रिल पंच। ये चार प्रकार के पंच आपके सामने दिए गए हैं। अब आपको बताना है कि जब हम किसी जॉब के अंदर ड्रिलिंग करते हैं तो इनमें से कौन सा पंच है वो परफेक्ट रहता है मार्किंग पंचिंग करने के लिए, जिससे हम पंच कर सकें और बाद में ड्रिलिंग क्रिया है वो यहाँ पे कर सकें। तो ये आपको बताना रहेगा। बताइए आंसर डॉट पंच रहेगा, सेंटर पंच रहेगा, प्रिक पंच रहेगा या ड्रिल पंच रहेगा? कमेंट करके बता सकते हैं। सही आंसर आपका यहाँ जाएगा ऑप्शन बी के साथ में। जो सेंटर पंच है उसका जो पॉइंट एंगल है वो 90 डिग्री का होता है, वो ज़्यादा गहरा गड्ढा यहाँ पे कर सकता है। इसलिए हम जब ड्रिल करते हैं तो हमें पहले पंचिंग करने की आवश्यकता होती है, जिसमें हमारा पंच है वो कौन सा काम में लेंगे, सेंटर पंच का <clears throat> उपयोग हम करेंगे यहाँ पे। तो ये थे हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच। अगला आता है क्वेश्चन नंबर छः। देखिए आपके सामने प्रिक पंच का पॉइंट कोण कितना होता है। मैंने आपको तीन कोण जो पंच है वो बताए थे पिछली क्लास में, सेंटर पंच बताया था, डॉट पंच बताया था और प्रिक पंच बताया था। तो तीनों के पॉइंट एंगल अलग अलग बताए थे। देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है, 60 डिग्री, 30 डिग्री, 90 डिग्री और 15 डिग्री। आपको बताना है प्रिक पंच का कोण कितना होगा। तो यहाँ पे आपका जो आंसर है वो चला जाएगा बी ऑप्शन के साथ में। देखिए जो सेंटर पंच है उसका 90 डिग्री होता है और डॉट पंच है उसका 60 डिग्री होता है और जो प्रिक पंच है उसका 30 डिग्री होता है, जो कि हमारा क्वेश्चन है। तो हमारा सही आंसर है वो बी ऑप्शन हो जाएगा। 30 डिग्री प्रिक पंच का उपयोग है, जिसको हम किसी सीट वगैरह के अंदर पंचिंग करने के लिए, कोई पतली धातु की चादर हो उसके अंदर पंचिंग करने के लिए प्रिक पंच का उपयोग करते हैं। नॉर्मल हमारी जो मटेरियल होता है जिसमें हमें मशीनिंग क्रियाएं करनी है, जिसको काटना है, उसके अंदर हम डॉट पंच का उपयोग करते हैं। और मैंने बताया था ड्रिलिंग वगैरह करने के लिए हमें सेंटर पंच का उपयोग है वो करते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सात। देखिए रिवेटिंग करने के लिए कौन सा हैमर प्रयोग करते हैं। मैंने आपको ये सारे हैमर बता दिए थे, इनका उपयोग भी बता दिया था। ऑप्शन देखते हैं क्या क्या ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहला है क्रॉस पिन हैमर, अगला है स्ट्रेट पिन हैमर, सीधा पिन हैमर जिसको कहते हैं, सी ऑप्शन है बॉल पिन हैमर और डी ऑप्शन है क्ला हैमर। आपको सही आंसर देना है, कमेंट करके बता सकते हैं साथी कि सही आंसर यहाँ पे क्या रहेगा। मैं आपको बता दूं आपका जो सही आंसर है वो यहाँ पे ऑप्शन सी के साथ में चला जाएगा। बॉल पिन हैमर की जो बॉल होती है उसका उपयोग हम रिवेटिंग करते समय करते हैं, क्योंकि रिवेट का एक हेड, एक साइड तो हेड बना हुआ था, दूसरी साइड होल करके जब रिवेट को डालते हैं तो दूसरी साइड का हेड को बनाने के लिए हमें बॉल पिन हैमर की आवश्यकता पड़ती है, जो बॉल की तरफ से हमें हैमरिंग करके बना सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, कील निकालने के लिए कौन सा हैमर उपयोग किया जाता है? वही ऑप्शन आपके सामने फिर से है, cross pin hammer, straight pin hammer, ball pin hammer या क्ला हैमर। ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, पीछे भी एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं, आपका जो आंसर है वो डी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। जो क्ला हैमर है वो हमारा कील निकालने के लिए उपयोग में लिया जाता है, जिसके सामने की तरफ में दो इस तरीके से दांते बने रहते हैं, जिसके अंदर बीच में कील डाल करके आप खींच के निकाल सकते हैं। कारपेंटर शॉप में भी इसका काफ़ी उपयोग है वो किया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन जो हमारा वी ब्लॉक से संबंधित है। देखिए वी ब्लॉक में वी भाग का कोण कितना होता है, जो वी शेप बनी रहती है वी ब्लॉक के अंदर कुछ इस तरीके से, इस तरीके से। तो ये जो कोण है, ये एंगल, ये पूछा गया है ये कितना है। आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं 60 डिग्री, 30 डिग्री, 90 डिग्री और 15 डिग्री। आपको बताना है कितना एंगल रहता है इनके बीच का। तो मैंने पिछली क्लास में आपको ये बता दिया था, आपका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। 90 डिग्री का एंगल रहता है हमारा वी ब्लॉक के वी भाग के बीच का। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 10, ये भी वी ब्लॉक से संबंधित ही है। देखिए एक लाइन आपके सामने लिखी गई है, V block fifty slash five dash forty A I S two nine four nine में 50 क्या है। आपको बताना है कि ये जो पूरी लाइन लिखी गई है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इस लाइन में ये जो 50 लिखा गया है ये 50 क्या है। तो क्या क्या ऑप्शन दे रखे हैं कि ये वी ब्लॉक का कोण है, या ये वी ब्लॉक की लंबाई है, या ये जॉब की लंबाई है जो कि हम वी ब्लॉक में इस्तेमाल कर सकते हैं, या ये जॉब का व्यास है। भाई व्यास जो भी वी ब्लॉक होता है उसका साइज के अनुसार ही तो उसमें कोई वी ब्लॉक क्या काम आता है, किसी राउंड रोड को पकड़ने के लिए ये तो काम में लेते हैं ना वी ब्लॉक को। तो वो राउंड इसका जो जॉब का साइज है वो कितना व्यास रहेगा, क्या ये व्यास दिया गया है या फिर ये वी ब्लॉक की लंबाई है या जॉब की लेंथ है, ये लंबाई है। तो ये आपको बताना है। मैंने पिछली क्लास में ये भी आपको डिटेल बता दिया था कि कौन सी चीज़ क्या क्या है, तो फिर से बता देता हूँ कि ये जो 50 लिखा गया है ये आपके वी ब्लॉक की लंबाई दी गई है इसके अंदर, और ये जो फाइव डैश फोर्टी दिया गया है ये आपके जॉब का व्यास दिया गया है। 5 से लेकर के 40 एम एम तक के व्यास का जॉब है वो आप इसमें पकड़ सकते हैं। और जो ए और ये लिखा गया, ए लिखा गया है, ये आपके वी ब्लॉक का ग्रेड लिखा गया है, ठीक है। तो हमारा जो आंसर है वो वी ब्लॉक की लंबाई बी ऑप्शन के साथ में चला जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, question number 11, V block कितने ग्रेड में पाया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं 4 ग्रेड में, 3 ग्रेड में, 2 ग्रेड में या 1 ग्रेड में। ये भी मैंने पिछली क्लास में बता दिया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कितने ग्रेड होते हैं वी ब्लॉक के। तो हमारा जो आंसर है वो सी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। जो 2 ग्रेड होते हैं, A grade and B grade, जो ऊपर लिखा हुआ था ए ग्रेड उसी की जगह बी ग्रेड लिख करके भी वी ब्लॉक का साइज है वो आपको दिया रहेगा, आपको बताना रहेगा कि कितना है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 12।
बेंच वाइस का साइज़ किससे मापा जाता है ये आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन है हमारे स्पिंडल की लंबाई से, जो की चौड़ाई से, वाइस के वज़न से या इन सभी से। क्या ये सारी चीज़ें शामिल रहेंगी जब किसी वाइस खरीदने के लिए जाएँगे, उसका वज़न, उसकी जो की चौड़ाई और स्पिंडल की लंबाई, या इनमें से कोई एक रहेगा, ये आपको बताना है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, अगर आपने अच्छे से क्लास ली होगी तो आप बता पाएँगे कि जो वाइस के जो मूवेबल जा और फिक्स जा दो जा रहते हैं, उनकी चौड़ाई जो रहती है उसी से हमारे वाइस का, बेंच वाइस का जो साइज़ है वो लिया जाता है। तो हमारा जो सही आंसर है वो बी ऑप्शन रहेगा यहाँ पे, जो कि चौड़ाई से हम किसी बेंच वाइस का साइज़ है वो ले सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। बेंच वाइस किसके सिद्धांत पर कार्य करती है? तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन देखिए क्या क्या दिए गए हैं, रैक और पिनियन के, नट तथा बोल्ट के, या इन दोनों के, या उपरोक्त में से कोई नहीं। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो आपको बताना है कि किसके सिद्धांत पे हमारी बेंच वाइस है वो कार्य करती है। तो मैंने आपको बताया था कि उसके अंदर एक बॉक्स नट फिक्स रहता है और जो स्पिंडल है उसके ऊपर चूड़ियाँ कटी रहती हैं, तो उन चूड़ियों नट और बोल्ट के माध्यम से ही वो आगे पीछे हम उसको खिसका सकते हैं, टाइट कर सकते हैं। तो हमारा जो सही आंसर है बी ऑप्शन रहेगा, नट तथा बोल्ट के सिद्धांत पे ही हमारी जो बेंच वाइज है वो कार्य करती है। घुमाने पर उसका नट बोल्ट है वो टाइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, पॉइंट एट मिलीमीटर पिच वाली हेक्सा ब्लेड में कौन सी दांतों की सेटिंग की जाएगी? तो मैंने आपको बताया था तीन प्रकार की सेटिंग है, दो प्रकार की है वैसे मेन तो, लेकिन किसी आपके सामने ऑप्शन है, सबसे पहले वेवी सेट किया जाएगा या फिर वेवी सेट या स्टैगर्ड दोनों ही किए जाएँगे, या फिर सिर्फ स्टैगर्ड सेटिंग की जाएगी, या उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन सा आंसर रहेगा ये आपको बताना। अगर आपने ढंग से क्लास ली होगी तो मैंने तीनों के बारे में अलग अलग आपको बताया था। तो हमारा यहाँ पे जो आंसर है वो ऑप्शन ए के साथ में चला जाएगा कि पॉइंट एट तक हम वेवी सेटिंग करके रखेंगे। पॉइंट सॉरी एक एम एम की जब पिच रहेगी हमारी तो हम वेवी सेट या स्टैगर्ड दोनों कर सकते हैं जब एक एम एम पिच रहेगी हमारी। और अगर हमारी एक से ज़्यादा यानी कि 1.4 या 1.8 अगर हमारी जो पिच है वो रहती है तो हम स्टैगर्ड सेटिंग उसके अंदर अपनाएँगे, दांतों की सेटिंग करेंगे हेक्सा ब्लेड के अंदर। ठीक है, आई होप कि आपको समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें भाई। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पीतल की कटाई करते समय ब्लेड के दांतों की पिच कितनी होनी चाहिए? ये मैंने आपको अलग अलग मेटल्स के बारे में बताया था कि आप ध्यान से पढ़ लेना, प्रत्येक पिच के साथ में उसकी मेटल्स हैं वो लिखी गई थी उसके अंदर। शायद आपने ध्यान दिया नहीं कि बहुत छोटे लेवल की बात है, लेकिन यहीं से क्वेश्चन इस तरह के उठेंगे और उस समय आपको ध्यान नहीं आएगा कि कौन सी पिच में कौन से धातु लिखी गई थी। तो बताइए, पीतल की कटाई करते समय ब्लेड के दांतों की पिच कितनी होनी चाहिए? अगर आपने ध्यान दे के देखी होगी तो डेफिनेटली आप इसका आंसर कर देंगे। हमारा इसके अंदर जो आंसर है वो सी ऑप्शन के साथ में चलाया जाएगा। 1.8 mm जो पिच है वो हमारी पीतल की कटाई करते समय रहनी चाहिए।
अगला हमारा क्वेश्चन, छोटे व्यास के जॉब पकड़ने के लिए कौन सी वाइस का उपयोग किया जाता है? आपका पहला ही ऑप्शन है हैंड वाइस, यही सही है। काफ़ी दोस्त शायद यही सही बता रहे होंगे कि हमारा जो ए ऑप्शन है हैंड वाइस वही सही है। पहले क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिए। छोटे व्यास के जॉब पकड़ने के लिए, इसमें छोटे माप के जॉब नहीं है, आप सोच रहे हैं कि छोटे साइज के जॉब हैं, छोटे साइज के जॉब पकड़ने के लिए हैंड वाइस का उपयोग करते हैं, नहीं, इसमें लिखा गया है छोटे व्यास। आपको मैं यही कह रहा हूं कि आपको क्वेश्चन करते समय क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना है, यहीं पे मार खा सकते हैं। इसमें छोटे शब्द देखते ही आप डायरेक्ट ए ऑप्शन में हैंड वाइस और इसी को आप सही कर देंगे, ऐसा नहीं है। छोटे व्यास यानी कि डायमीटर, छोटे डायमीटर के जॉब है पकड़ने के लिए, तो ऑप्शन दिया गया है hand vice, bench vice, pin vice या टूल मेकर्स वाइस। तो मैंने बताया था आपको उस समय क्लास ली होगी, पूरा डायग्राम के साथ में पहली क्लास में बता रखा है कि कौन सी वाइस किस तरीके से काम करती है। तो पिन वाइस हमारा सही आंसर रहेगा, वो पेन के जैसी होती है, उसको ऐसे घुमा करके आगे से उसके क्लैंप रहते हैं जो इस तरह से पकड़ लेते हैं और छोड़ देते हैं। जैसे हमारे ड्रिल मशीन का जो चक्र रहता है वो पकड़ता है ना, उसी तरीके से पिन वाइस रहती है, घुमाने पे टाइट और लूज हो जाती है आज से ही। तो कोई घनी साथ या छोटे वगैरह काम करने के लिए काम में लेते हैं, छोटे व्यास के जो पकड़ने के लिए पिन वाइस का उपयोग करते हैं। अगला है कौन सी वाइस में विंग नट लगा होता है? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने सभी वाइस के डायग्राम देखे होंगे तो आसानी से बता पाएंगे कि कौन सी वाइस में विंग नट लगा रहता है। ऑप्शन दिए गए hand vice, bench vice, pin vice या टूल मेकर्स वाइस। सारी वाइस आपने देख रखी है तो आराम से आंसर कर देंगे। तो हमारा ये जो आंसर है इसमें ए ऑप्शन के साथ चला जाएगा। हैंड वाइस के अंदर आप देखा होगा हैंड वाइस इस तरीके से फेस में है, बाहर की तरफ आपका जो विंगनट है वो लगा रहता है, अंगूठे के दबाव से उसको टाइट या लूज है हम कर सकते हैं। छोटी साइज के जो पकड़ने के लिए काम में लेते हैं हैंड वाइस को, हस्त वाइस जिसको कहते हैं। क्या हो गया भाई? अगला क्वेश्चन है हैमरिंग करने वाले जॉब को कौन सी वाइस में पकड़ते हैं? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, आप इसको इंपॉर्टेंट करके लिख लेना चाहे, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है ये कि हैमरिंग करने के लिए जब हम मारा पीटी करते हैं, हैमर से चोट मारते हैं किसी जॉब के ऊपर, उस समय कौन सी वाइस का उपयोग करते हैं, ये आपको बताना है। यहाँ पे आपने क्लास ली होगी, अच्छे से देखी होगी तो ज़रूर बता पाएंगे। काफ़ी साथी क्या है, क्लास स्टार्ट करते हैं, थोड़ा थोड़ा आगे पीछे कर करके उसको छोड़ करके चले जाते हैं, पता नहीं कौन सा पॉइंट आपने लूज करके छोड़ दिया हो, कौन सी बात आपके डायरेक्ट क्वेश्चन में आपको देखने के लिए मिल जाए। ये आपको नौकरी तक ले जाने का एक सफ़र है जिसको आप हल्के में ना लेकर के अच्छी तरीके से पढ़ाई करें। समय आप वो रील्स वगैरह देख करके भी बर्बाद कर रहे हैं, तो इस तरह से समय आप बर्बाद न करें। यही मौका है आपके पास।
इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ, डिपार्टमेंट में वैकेंसी नहीं आनी है, लगभग सारे पद अभी भर जाएँगे, इसके बाद कोई वैकेंसी नहीं आएगी। तो जिन साथियों ने सी I T S कर रखी है वही तैयारी कर रहे हैं यहाँ पे, तो उनके लिए उनकी सी I T S है वो किसी काम की नहीं रहेगी। इसलिए सीरियस होकर के अभी आपको पढ़ाई करनी है। तो मैं जो एक एक बात जो आपको बता रहा हूँ वो बड़े ध्यान से, मैंने कहा था आप नोटबुक लेकर के बैठें, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको नोट करके रखें। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं हैमरिंग करने वाले जॉब को कौन सी वाइस में पकड़ते हैं। ऑप्शन दिए गए पाइप वाइस में, बेंच वाइस में, लेग वाइस में या मशीन वाइस में। तो बताइए कि कौन सा आंसर रहेगा, कोई साथी कमेंट करके बताएगा पहले ही। तो यहाँ पे मैं बता दूँ आपको, देखिए पाइप वाइस, पाइप वाइस क्या काम आती है, इससे संबंधित एक क्वेश्चन बनता है कि पाइप वाइस के जबड़े किस आकार के होते हैं, तो किस आकार के होते हैं, कुछ इस तरीके के होते हैं, ठीक है, वी आकार के। ये तो आपकी पाइप वाइस होगी जिसमें पाइप पकड़ने काम आएँगे। क्या यही आंसर है? नहीं है। हमारा जो सही आंसर है वो लेग वाइस के साथ में चला जाएगा। ब्लैक स्मिथी वाइस भी कह सकते हैं इसको, ब्लैक स्मिथी काम के लिए उपयोग में लेते हैं। हैमरिंग कहाँ ज़्यादा करने की जरूरत पड़ती है हमको, ब्लैक स्मिथी के काम में, लोहारगिरी के काम में। तो वहाँ पे जब लेग वाइस है जिसकी एक लेग रहती है नीचे की तरफ, उसको बांध करके रखते हैं और उसके जो जा हैं वो कुछ इस तरीके से फैले हुए रहते हैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ। जॉब को पूरा सपोर्ट ना दे करके नीचे से किनारों को पकड़ते हैं, जो हैमरिंग करने में हमारी सहायता करती है। उसका डायग्राम भी मैंने आपको पिछले क्लास में दिखाया था। तो हमारा जो सही आंसर है वो सी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। लेग वाइज इसका सही आंसर है। हैमरिंग करने के लिए हम लेग वाइज में जॉब को पकड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, डबल कट फाइल में एक कोण 70 डिग्री का होता है तो दूसरा कोण कितने डिग्री का होता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आपका, आपके सामने दिया गया है। देखिए ऑप्शन दिए गए हैं साठ डिग्री का, पचपन डिग्री का, इक्यावन डिग्री का, इकतीस डिग्री का। जिन साथियों ने क्लास ली होगी या ध्यान से इस पीडीएफ को पढ़ रखा होगा वो बड़े आसानी से बता देंगे। तो हमारा जो यहाँ पे आंसर है वो ऑप्शन सी के साथ में चला जाएगा। पहला जो कोण होता है वो 70 डिग्री का होता है उस रेती में, और जो दूसरा कोण है डबल कट फाइल में वो 51 डिग्री का होता है। और अगर मैं सिंगल कट की बात करूं तो सिंगल कट में एक ही कोण होता है, एक ही तरफ दांते होते हैं, उसके अंदर जो कोण होता है वो 60 डिग्री का होता है। ये भी आप नोट करके रखें जिसमें साथियों ने क्लास ना ली है। जिसने भी भाई क्लास नहीं ली हो, पहले ये क्लास देखने से पहले वो पहले जो क्लास मैंने पढ़ा रखी है उसको ज़रूर देखें एक बार, फिर ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करें ताकि आप आसानी से इन क्वेश्चंस को कर पाएँ, समझ पाएँ। और उस क्लास को बड़े ध्यान से कॉपी पेन लेकर के प्रत्येक चीज़ इंपॉर्टेंट। हम यहाँ पे देखो जो भी तैयारी करवा रहा हूँ आप सारे पहले से ही पढ़े लिखे हैं, सारी चीज़ें आपको ध्यान में है, लेकिन उनमें से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीज़ें बाहर निकल करके आ सकती हैं, कहाँ से क्वेश्चन उठ सकता है, क्योंकि एग्जाम है वो आपका भाई निमी से, निमी को आप क्या कि चैलेंज कर नहीं सकते। जो चीज़ निमी में लिख दी, निमी वालों ने लिख दी, वही आपकी यहाँ पे शत प्रतिशत सही मानी जाएंगी। और हम यहाँ पे जो क्लास ले रहे हैं, आपकी जो पढ़ा रहे हैं, वो निमी बुक के अंदर से ही पढ़ा रहा हूँ मैं आपको। जो निमी की पीडीएफ है उसी से मैंने क्लास ले रखी है पहले वाली भी, इसलिए मैंने अलग से कुछ बनाया नहीं। डायरेक्ट आपको वहीं पर डायग्राम दिखा करके, क्योंकि जो डायग्राम वगैरह उठने हैं या क्वेश्चन जो उठने हैं वो लगभग आपको वहीं से देखने के लिए मिलेंगे, किंतु परंतु ऊपर नीचे करके पूछ सकते हैं, लेकिन आंसर है वो वहीं का माना जाएगा। अगर कुछ और आंसर भी आता है तो आप डायरेक्ट ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। निमी बुक से बाहर का आंसर वो नहीं माना जाएगा, निमी वाला आंसर आपका माना जाएगा। तो यहाँ पे जो आंसर है हमारा 51 डिग्री के साथ चला जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। एल्यूमिनियम, तांबा इत्यादि की फाइलिंग के लिए कौन सी रेती का प्रयोग करते हैं? चार रेती आपके सामने यहाँ पे दी गई है, आपको सही आंसर बताना है कि कौन सा है। देखिए पहला ऑप्शन है रास्प कट फाइल, दूसरा ऑप्शन है कर्व कट फाइल, तीसरा ऑप्शन है डबल कट रेती और जो चौथा ऑप्शन आपका राउंड रेती। आपको बताना है कि एल्यूमिनियम या तांबा वगैरह की फाइलिंग, ये दोनों सॉफ्ट मेटल हैं। तो सॉफ्ट मेटल के लिए मैंने पिछली बार आपको बता दिया था, कट के आधार पर चार प्रकार की फाइलें थी, single cut file, double cut file और रास्प कट फाइल थी आपकी और कर्व कट फाइल थी आपकी। चारों का मतलब मैंने अलग अलग आपको बता दिया था। तो जो सही आंसर है हमारा वो ऑप्शन बी के साथ में चला जाएगा। कर्व कट जो रहती है जिसमें कर्व शेप के दांते बने रहते हैं, वो जो मुलायम धातु है, सॉफ्ट मेटल है, उनकी फाइलिंग करने के लिए ये उपयोग में ली जाती है curve cut file. Important question है, इसको आप नोट डाउन कर लेना भाई। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रेती कट के आधार पर नहीं है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है ये भी। देखिए रास्प कट रेती, कर्व कट रेती, सेकंड कट रेती, डबल कट रेती, सभी में कट शामिल है। तो बताइए ऐसी कौन सी रेती है जो कट के आधार पे नहीं है? आपने अगर रेतियां अच्छे से पढ़ रखी हैं तो बड़ी आसानी से आप इसके बारे में बता सकते हैं। देखिए बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन अगर नहीं ध्यान में है, आपने नहीं पढ़ा है तो बड़ा हार्ड क्वेश्चन भी है साथ साथ में, क्योंकि सारे ऑप्शन एक जैसे हैं। तो मैं आपको बता दूं, जो सेकंड कट रेती है वो यहाँ पे ग्रेड के आधार पे है, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लें, क्वेश्चन किसी तरीके से पूछा सकता है। आपके सामने तीन ऑप्शन और हैं, वो बढ़ा देंगे, ग्रेड के आधार पे दो ऑप्शन और एक इनमें से छोड़ देंगे, कोई पूछ लेंगे इनमें से कौन सी रेती ग्रेड के आधार पे नहीं है, तो वही बात है आपको बतानी रहेगी, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए जो सेकंड कट रहती है वो ग्रेड के आधार पे, ना कि कट के आधार पे है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, नाइफ एज रेती का कोण कितने डिग्री का होता है? बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी, तो पिछली बार मैंने बता दिया था आपको। देखिए ऑप्शन दिए गए हैं sixty degree, fifteen degree, fifty one degree और टेन डिग्री। आपको बताना सही आंसर क्या रहेगा नाइफ एज फाइल का। कुछ इस तरह की रहती है नाइफ एज फाइल। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे हमारा जो आंसर है सही वो डी ऑप्शन के साथ में चला जाएगा। दस डिग्री है वो नाइफ एज रेती का कोण है वो रहता है यहाँ पे, ये नोट डाउन कर लेना भाई। अगला क्वेश्चन है बहुत ही अच्छा, कौन सी रेती का नाम फिश बैक रेती भी है? फिश बैक फाइल कौन सी रेती को कहते हैं? जो दूसरा नाम है फिश बैक फाइल, मेन नाम कुछ और ही है। सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, मिल्सा रेती, क्रॉसिंग रेती, बैरेट रेती, टिंकर्स रेती। ये स्पेशल फाइल्स हैं, स्पेशल फाइल्स भी मैंने साथ में उसी दिन पढ़ाई थी क्लास में, सभी के बारे में उनके जो कार्य हैं वो अलग अलग मैंने आपको बता दिए थे। उन कार्य में से डायरेक्ट आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए वो क्लास आप ज़रूर देख लें।
चार ऑप्शन है, बताइए कौन सी रेती का नाम है वो फिशबैक है। यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो बी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। जो क्रॉसिंग फ़ाइल है उसका दूसरा नाम है वो फिशबैक फ़ाइल भी है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऑटोमोबाइल बॉडी की फाइलिंग में कौन सी रेती प्रयोग करते हैं? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं आपका, मिल्सा रेती, क्रॉसिंग रेती, बैरेट रेती और टिंकर रेती। बताइए इनमें से कौन सी ऐसी रेती है जिसको हम ऑटोमोबाइल बॉडी को फाइलिंग करने के लिए उपयोग में लेते हैं? ब्लेड की तरह बनी रहती है जो, अगर आपने क्लास ली होगी तो बड़ा आसानी से आप बता सकते हैं, नहीं भी ली होगी तो आप ले वहाँ से क्लास लेकर के देखें, फिर यहाँ पे आंसर करने के लिए आए तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पे जो सही आंसर है वो हमारा डी ऑप्शन के साथ जाएगा। जो टिंकर्स फाइल है वो टिंकर्स बोलते हैं उसको, अपोस्ट्रोफियस ऐसे लगाते हैं ऊपर। टिंकर्स जो रहती हैं उनका उपयोग है वो ऑटोमोबाइल की बॉडी को फाइलिंग करने के काम में लिया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा 24 का, एनग्रेविंग एंड सिल्वर स्मिथी कार्यों के लिए कौन सी रेती का उपयोग लेते हैं? ये भी बड़ा शानदार क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ध्यान में न रहने वाला क्वेश्चन है। बताइए, आपके सामने चार ऑप्शन है, rotary file, riffler's file, barrette file और निडल फाइल। इन चारों में से कौन सी रेती है जो कि एनग्रेविंग एंड सिल्वर स्मिथी कार्यों में उपयोग में लेते हैं? अगर आपने क्लास ली होगी बड़ा शानदार तरीके से आप बता पाएंगे। तो मैं आपको आंसर बता देता हूँ कि जो रिफलर्स फाइल है यहाँ पे, इसका उपयोग हम सिल्वर स्मिथी और एनग्रेविंग कार्यों के लिए करते हैं। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉम्बिनेशन सेट में प्रोटेक्टर हेड का अल्पतम माप यानी कि लीस्ट काउंट कितना होता है आपको बताना है। ये इसी के ऊपर हमारे डिस्कशन भी हुई थी कि बुक्स में आप जो नॉर्मल बुक्स पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं उनके अंदर कुछ अलग दिया गया है, निमी की बुक में कुछ अलग दिया गया है, लेकिन जो हमारा आंसर है वो निमी के अकॉर्डिंग ही रहने वाला है, वही आपको करके आना है। आपने जो भी पढ़ रखा हो यहाँ पे हम आंसर है वो निमी की बुक का मानेंगे। अगर वहाँ पे आंसर कुछ और माना जाता है तो भी हम उसके रिगार्डिंग उसके अगेंस्ट में ऑब्जेक्शन वो लगा सकते हैं, बाद में क्यों आंसर है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक मिनट सॉरी एक डिग्री, पाँच मिनट, बारह मिनट और एक रेडियन। इन चारों में से आपको बताना सही आंसर क्या है। तो देखिए आपने बुक्स वगैरह में पाँच मिनट ज़रूर पढ़ रखा होगा, मैंने भी बताया था आपको ये पिछली क्लास में, लेकिन जो निमी की बुक है या पीडीएफ है उसके अंदर जो आंसर सही है वो एक डिग्री का दे रखा है। सही आंसर हमारा ए ऑप्शन रहेगा कि जो प्रोटेक्टर हेड है उसको हम कितने लिस्ट काउंट तक माप सकते हैं, तो एक डिग्री तक इसका लिस्ट काउंट रहेगा। तो आपको अगर दोस्तों क्लास अच्छी लगी हो तो ज़रूर आप लाइक करके जाएं। आगे भी जब भी समय मिलेगा हम दूसरी क्लास फिटर की लेकर के आएंगे और फिर उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आंसर है वो लेकर के आएंगे आपके लिए ज़रूर। तो एक तो आप तैयारी है वो अपनी रेगुलर रखें, मैंने आपको पहले बता दिया कि इसके बाद कोई भर्ती आने वाली है नहीं। और, और भी कोई आपका अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, और क्लास आपको कैसी लगी ये भी आप ज़रूर कमेंट करके बताएं, या इसमें कोई और सुधार हम कर सकते हो ऐसा कुछ हो तो आप ज़रूर यहाँ पे मुझे बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।